अब लास्ट वीडियो में मैंने आपको अर्थमाटिक मीन निकालना सिखाया था इन केस अब डिस्क्रीट सीरीज और वहां पर हमने डारेक मेथट और एज्योम में में अथा किया था इस वीडियो में भी आई विल बेकिंग यूज डारेक मेथट और बेसिकली और एज्योम में में इसके लिए मैंने छोटा सा कोशन लिया हुआ है आप कई बार क्या होता है कोशन में बस यह आपको जो इंटेवल्स है यह थोड़े जाधा बढ़ा देंगे कैलकुलेशन करनी है बाकी कॉंसेट फिल्कुल सेम रहेगा तो देखी कोशन में क्या लिखा हुआ है और यहां पर लिखा हुआ है इसके अंदर इसे रेंज आ जाती है इसको हम लोग क्लास इंटरवल्स बोजते हैं ठीक है और स्टूडेंट्स जो फिक्मेंशी हमारी होती है उसको हम बोजते हैं नबर ठीक है नमबर फिक्शेट्ट्स या आपको कोई भी चीजह ऐसे नमबर में गिवन होगि एकशा के लावा तो उसको हम स्ट इस climate consider करते है है ठीक है तो अब अगें मैं यहाँ पर आपको फॉर्मला लिखके दिखाऊंगा सबसे पहले डारेक्ट मेथड का क्योंकि उसके विहाब पर ही हम क्याल्कुलेशन करेंगे और आगे टेबल्स बनाएंगे तो डारेक्ट मेथड में मीन का फॉर्मला क्या होता है सिग्मा एफ एम भी बोल देते हैं कुछ लोग सिग्मा एफ एक्स भी लिख देते हैं एक ही बात है अपॉन सिग्मा एफ मैं एम क्यों लिखता हूँ वह अभी मैं आपको बताऊंगा ठीक है अब इंडर्वल है जब डिस्क्रीट सीरी हमने किया था हमने डारेक्ली मल्टिप्लाइ कर द मैं थोड़ी छोटे-छोटे कॉलम्स इसलिए बना रहा हूं ताकि हमको आगे एज्वी में मेथड में भी कॉलम्स चाहिएंगे तो दीकि मिड़ पॉइंट कैसे निकलता है किसी भी चीज़ का यह 0 है और यह 10 है तो 0 प्लस 10 अपॉन टू तो 5 आपको सारे निकालके दिखाने के जोतनी है ऐसे आप डारेक्ली कर सकते हो 10 प्लस 20 अपॉन टू थर्टी बन गया 10 प्लस 20 थर्टी अपॉन टू 15 अभी 10 10 की गयाप में चल रहे है ना तो यह मिट पॉइंट भी 10 10 की गयाप में चेंज होगा 25 and 35 आप करके देख लीजे 20 प्लस 30 कितना होगा 50 50 डिवाइड वाइड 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 टू 25 मिट पॉइंट का मतलब ही होता है कि जो हम बिल्कुल मिडल वाल्यू दोन होगी तो इसे हम टू से डिवाइड करते मिट पॉइंट पॉइंट निकालने के लिए अब मीन का फॉर्मॉला क्य हंड्रेड वन इंटू 35 35 अब डारेक्ट मेंटड के लिए मुझे फॉर्मॉला क्या चाहिए सिग्मा एफ एम सिग्मा मतलब टोटल इन सब को आप आड कर दीजिए तो आपको मैं बतायता हूं यह वैल्यू आईगी 190 और स्रिक्वेंसी की टोटल कितनी बनेगी हमारी 2 प्ल अगर मैं इसको शॉर्टकट में आपकी चॉइसा आप कॉइंसा भी में यूज कीजिए अगर आप 11-12 के स्टूटेंट है तो जनली टीचर्स बोलते हैं शॉर्टकट में थर्ड या एज्यूम में में थर्ड से निका लिए लेकिन अगर आप ग्राजविशन और पोस्ट ग्राजविशन की हैं महाँ पर सिंपल आपसे वह बहुता है कि आप आंसा निकाल के दिखाए वह मैं थर्ड मेंशन नहीं करते हैं Assume mean method तो भी आप यूज़ कर सकते हैं, because simple बना देता है यह जीजो को, formula इसका क्या होगा, same mean, जैसे महाँ पर हमने यूज़ किया था, a plus sigma fd upon sigma f, अब कई जगा पर आप यहाँ देखोगे, sigma f की जगा n भी लिखा होगा, sigma n, तो n और sigma f का मतलब same ही होता है, that is total of frequency, so don't get confused, ठीक है, तो अब अगेन, अब यहाँ देखिए आप, महाँ पर जब discrete series में, हमने midpoint लिया था, इस में से, लेकिन अब midpoint, sorry, d, assume mean हमने लिया था, इस में से, लेकिन अब assume mean हम इस में से ने लेंगे, हम midpoint में से लेंगे, क्योंकि midpoint अगेन निकला किस में से है, x के बीच में से ही निकला है, तो अब यहाँ देखिए, जैसे मैं आपको last class, last video में बता रहा था, कि 5 items होती हैं, तो हम middle value को लेते हैं, यहाँ पर 4 हैं, तो मैं कहता हूँ कि मैं 15 को ले रहा हूं, अब आप कहते हूँ मैं 25 से ले रहा हूं, आप कुछ भी लीजिए, आपकी यह calculations change हो जाएंगी, लेकिन जो mean नीचे answer mean का आएगा, वो same रहेगा, आप try भी कर लीजिए, वरना आप मैं 15 से कर रहा हूं, तो आप भी 15 से try कर लेना, तो अब सबसे पहले आगें, दी निकालना है, दी का formula same है, x-a, और last column फिर हमारा बन जाएगा, f, d, तो let us see, what is a here, a हमारा 15 है, तो x कितना है, x अब यही रहेगा, हम midpoint को ही x मानेंगे अब, क्यों, क्योंकि range को हम ऐसे solve नहीं कर सकते, इसके लिए हमने क्या निकाला continuous series में, midpoints, तो 5 में से 15 गया, minus 10, 15 में से 15 गया, 0, 15 में से 15 क्यों गया, क्योंकि यह x भी 15 है, और assume mean भी 15 है, 25 में से 15 गया, 10, 35 में से 15 गया, 20, अब f और d, यह रहा f, यह रहा d, अगर आप direct method नहीं solve कर रहें, तो आप fm नहीं निकालेंगे, लेकिन midpoint तो आपको तब भी निकालने पड़ेंगे, चाहे आप direct method से solve करो, चाहे आप assume mean method से करो, midpoint तो निकलेगा, क्योंकि उसी की basis पे हमारा d और assume mean हमें मिलेगा, ठीक है, तो 2 into minus 10, तो this is minus 20, 3 into 0, 0, 4 into 10, 40, 1 into 20, 20, तो अब हम निकालेंगे, सिग्मा fb, अब देखे, 20 plus 40, 60, 60 में से 20 गया, 40, तो यह हमारा सिग्मा fb आ गया, अब हमें कुछ नहीं कहा न, फार्मले में value put करने है, assume mean कितना है हमारा, 15, a, plus sigma fb कितना है हमारा, 40, divide by sigma f, that is 10, तो यह तो simple कटी रहा था, 0 से 0, अब क्या बचा, 15 plus 4, 19, तो देखिए, चाहिए आप कोई भी method से answer निकाली है, आपका answer same हैगा, that is 19 and 19, I hope this concept is clear to you, तो आप चाहे discrete series हो, चाहे continuous series हो, चाहे individual series हो, mean आप इन में से कोई भी formula use कर सकते हैं, thank you,